स्पी साउथ अरूर कुमार सिंग ने ओपरेशन तमंचा के संबंध में बताया कि ओपरेशन तमंचा एड़ी जी जोन के द्वारा चलाया गया है इस अभियान में जो लोग तमंचा बनाने तथा तमंचा खरीदने वाब बेशने का काम करते आ रहे हैं उनके खलाफ कारवाई की जा रही है इसके अलावा इनके सोर्स की जानकारी और शस्त्र के दुकानों का भी सत्यापन करवाया जा रहा है स्वी साउथ ने बताया कि ग्रामील छेत्रों में अब तक अभियान के तहत साथ अभ्युक्तों को अवे तमंचे के साथ गरफतार किया जा चुका है उन्होंने बताया कि एक मामला यह भी आया है कि एक व्यक्ति के द्वारा अपनी ही गाड़ी पर अपने हथियार से फायर किया गया तथवा व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को फसाना चाहता था लेकिन पुलिस के द्वारा चानबीन करने पर वह पिस्टल उसी की निकली जिसके गरफतारी हुई उन्होंने बताया कि यह अभ्यान तमंचा बरामद होने तक ही सीमित नहीं है वह तमंचा आ कहां से रहा है इसका भी पदा लगाया जा रहा है और यह अभ्यान आगे भी जारी रहेगा इस समब्ध में गोरफपुर नियुसे बात करते हुए स्पी साउथ अरूर कुमार सिंग ने कहा तक है डीजी साब गोरफपुरद्वारा चलाया कि आध्यान है जिसमें यह है कि जो लोग भी पूर्म है तमंचा बनाने का बेचने का खरीदने का काम करते रहें इनकी सब्की तक्रिकात की जाए सस्त्र की जो दुकाने हैं उनका भी सथ्यापन किया जाए कारतियुसों का भी सब्की जाए कि यह जो विक्र हैं वाजिब हातों में जा रहे हैं या गलत तरगों पे जा रहे हैं उसी के तहत यह एक महोदे द्वारा प्रोग्राम बना के दिया गया है इस्टेप वाई इस्टेप तो उसमें अब वैद हत्यार जो हैं उनके विरुद्ध भी अभियान है साउथ शेत्र में अब तक कुल साथ तमंचे बरामद हुए हैं एक केस ऐसा भी आया है जिसमें एक व्यक्ति खुद अपनी गाड़ी पे फायर मार करके और अपने विरुद्धियों के खिलाब मुकदमा लिखाना चाहता था लिकिन जब पुलिस ने तहकीकात किया तो पता चला कि यह पिस्टल उसी की अपनी निकली जिससे उसने किया था इस तरह से उसमें तमंचा सिर्फ बरामद होने की बात नहीं बरामद होने के बात उसका पीछे स्रोत क्या है वो भी एडीजी साब की मनसा है कि वहां तक भी खंगाला जाए उसी के तहत यह कार्यवाही चल रही है पूरे जन्पद में चल रही है कार्यवाही और जोन आफिस से चुकी आदेश जारी बात एक तरह से पूरे जोन में चल रही है कार्यवाही